नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपकी इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की इस वीडियो पर मैं बात करने वाला हूँ पावर सप्लाई मॉड्यूल के बारे में। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मेरे पास कुछ मॉड्यूल रखे हुए हैं और इस पर आप देख सकते हैं कि जो दो मॉड्यूल मेरे पास हैं तो दोस्तों इस पर आपको एक में तीन वायर और एक में आपको पाँच वायर इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। और एक दोस्तों आप देख सकते हैं कि मेरे पास एक मॉड्यूल है, जैसे कि आप देख सकते हैं एक पर आपको इस प्रकार से चार वायर आपको देखने को मिलेगा और एक पर आपको पाँच वायर देखने को मिलेगा। तो कभी दोस्तों क्या होता है कि जब सी आर टी टी वी या फिर एल ई डी टी वी का पावर सप्लाई ख़राब हो जाता है तो हम इसका उपयोग करके पावर सप्लाई को ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको एक छोटा सा जानकारी यह भी देने वाला हूँ कि आप कौन सा मॉड्यूल कहाँ यूज करेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे पास ये जो दो मॉड्यूल हैं, जिस पर एक में तीन वायर और एक में पाँच वायर है। तो दोस्तों हम इसका उपयोग सी आर टी टी वी के पावर सप्लाई पर करते हैं। और साथ साथ आप देख सकते हैं कि मेरे पास दो मॉड्यूल और हैं, जिस पर एक पर चार वायर है और एक पर पाँच वायर है। तो दोस्तों हम इसका उपयोग करते हैं एल ई डी टीवी के पावर सप्लाई में। तो आप देख सकते हैं कि यह जो एस टी आर वाला मॉड्यूल है जिस पर पाँच वायर है, अगर आप कोई भी L E D T V repair करते हैं उसका पावर सप्लाई ख़राब हो जाता है और उसका जो मॉसफेट होता है जो कि पावर सप्लाई पर लगा होता है, अगर दोस्तों वे ख़राब हो जाता है और आपको जो मॉसफेट है तो मार्केट में नहीं मिल पाता है, तो आप उसके जगह पर इस मॉड्यूल को इंस्टॉल करके और पावर सप्लाई को रिपेयर कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर पावर सप्लाई बुरी तरह से जल जाता है तो आप ये जो मॉड्यूल है दूसरा वाला जिस पर चार वायर है, तो आप दोस्तों इसे लगा सकते हैं। तो आप देखेंगे कि कई बार क्या होता है कि छोटे-छोटे कंपोनेंट्स भी जल जाते हैं, तो आप इस मॉड्यूल को लगाकर पावर सप्लाई को सही कर सकते हैं। तो दोस्तों आप इस प्रकार से इस मॉड्यूल का उपयोग एल ई डी टीवी के पावर सप्लाई में कर सकते हैं। आप अगर चाहें तो dvd भी में लगा सकते हैं, क्योंकि दोस्तों ये जो मॉड्यूल होता है तो आपको इस प्रकार से डिब्बे में मिलेगा और इस पर फाइव और चौबीस वोल्ट लिखा होता है। जो भी पावर सप्लाई है जो कि अधिकतम चौबीस वोल्ट तक आउटपुट देते हैं, उस पर दोस्तों हम इस मॉड्यूल का उपयोग करते हैं। और जैसे कि जो सी आर टी टी वी है उसका जो आउटपुट है तो एक सौ दस वोल्ट के लगभग दोस्तों हमें सेट करना होता है, तो हम इस मॉड्यूल का उपयोग करते हैं। और इस पर आप देख सकते हैं कि आपको प्रीसेट मिलता है, जिससे कि आप जितना आपके पावर सप्लाई का आउटपुट वोल्टेज चाहिए तो आप दोस्तों इस प्रीसेट को घुमाकर सेट कर सकते हैं। इसी प्रकार से आपको इस पर भी प्रीसेट मिलता है, तो आप इस प्रीसेट का उपयोग करके जो आपका आउटपुट वोल्टेज है, जैसे कि आपको 12 वोल्ट फिक्स करना है, तो दोस्तों आप इसका कनेक्शन करने के बाद इसे घुमाकर 12 वोल्ट में फिक्स कर सकते हैं। तो दोस्तों आप इसका उपयोग करके पाँच से लेकर बारह वोल्ट तक आप जो भी आपका सप्लाई है तो दोस्तों आप उसके हिसाब से इसका जो प्रीसेट घुमाकर एडजस्टमेंट कर सकते हैं।
और जैसे दोस्तों आप देख सकते हैं, ये जो एस वाला, पाँच वायर वाला मॉड्यूल है तो अगर आप इसे सी आर टी पर लगाना चाहते हैं तो दोस्तों आप इसे अगर जो आपका पावर सप्लाई है एस वाला है तो आप इसे लगा सकते हैं। अगर आपका जो सी आर टी का पावर सप्लाई है, अगर दोस्तों ट्रांजिस्टर वाला है बी वाला है तो आप इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, यह काम नहीं करेगा। तो दोस्तों एक छोटा सा जानकारी था पावर सप्लाई मॉड्यूल के बारे में। अगर आपको यह जानकारी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। नमस्कार।